नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि होली आने में बहुत ही कम टाइम बचा है। किसी ने तो पहले से ही होली की तैयारी करनी शुरू कर दी है। जहां कुछ लोग होली खेलने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको होली खेलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। होली के दिन रंगों से खेलना तो सभी को भाता है, लेकिन होली खत्म होने के बाद त्वचा को जो नुकसान होता है उससे आप सभी अच्छे से वाकिफ हैं। होली खेलने के बाद सबसे ज्यादा मुश्किल काम होता है होली के रंगों को हटाना। आज के इस वीडियो में हम आपको होली पर हार्मफुल रंगों से त्वचा को बचाने के उपाय बताएंगे। तो चलिए जानते हैं होली पर हार्मफुल रंगों से त्वचा को बचाने के उपाय। उपाय नंबर एक, होली खेलने से पहले आप अपने चेहरे की, हाथ और पैरों की सरसों के तेल से अच्छे से मालिश कीजिए। सरसों में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं। होली के रंगों से त्वचा में होने वाले रैशेज और एलर्जी को हल्का करता है। उपाय नंबर दो, होली कलर से हाथों और त्वचा की सुरक्षा के लिए फुल स्लीव्स के कपड़े पहने। इससे आपकी पूरी बॉडी कवर रहेगी और साथ ही आपकी त्वचा को कोई नुकसान भी नहीं होगा। उपाय नंबर तीन, एक बाउल लीजिए और उसमें दो चम्मच चने का आटा, दो चम्मच दूध और एक चम्मच शहद मिलाइए। इससे एक असरदार स्क्रब तैयार हो जाएगा। अब इस स्क्रब को अपनी बॉडी और फेस पर लगाइए और धीरे-धीरे स्क्रब करें। ये फेस स्क्रब आपकी बॉडी से कलर हटाने में मदद करेगा। उपाय नंबर चार, दही में विटामिन डी और कैल्शियम प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो आपकी त्वचा को मुलायम बनाने में काफी सहायक होती हैं। इसके लिए आप एक बाउल में चार चम्मच दही लीजिए और दही से कलर वाली जगह पर धीरे-धीरे मसाज कीजिए। इससे आपकी त्वचा का कलर आसानी से निकल जाएगा और साथ ही आपकी त्वचा कोमल और सॉफ्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, हमारे द्वारा बताए गए इन उपायों का इस्तेमाल कीजिए और अपनी होली को कलरफुल बनाइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।